प्रेंग्स चलिए आप लोग को दिखाएं बगीचे में कितना फूल है यह देखिए सब फूल लगा हुआ है मकान मालिक का है मकान मालिक का है देखिए सब फूल लगे हुए उपर तक की नीचे वाला कोई उखार के ले गया चुरा के रात सबेरे तील-चार बजे आके तभी कुत्ता धोक रहा था जो है यह है दिखा दे रहे आपको इतना फूल है और यह देखिए दो ठूधन लटका है दो टो अंदर लटका है और यह है इधर देख लीजिए नीला फूल है और यह कड़ी पत्ता इनका और नीला फूल यह सब जंगल कारन सब उथर फुथर गया है और देखे कितना अच्छा फूल है और देखे इतना अच्छा फूल है गुरहल का और देखिए सब जंगली पत्ताता की कारन खराब हुआ जा रहा हम SE जितना हुआ घास उखार के हमने काफी फेग दिया है ऐसी बात नहीं है अरे कहीं आज देख रहे हैं है नहीं हमको लगता हुई जो फूल चुराने वाली आती हुई सब उखार के चुरा के ले गई है और इसके अंदर इतना चीटी है हमें जखम कर दिया समझ लीजिए काट काट के हम घास असुजिन को सफाई किया था कापी सफाई किया था इस तरीके से चल आज आप लोगों को वोल सेल सब्जी मंदी लेके चलते हैं चलिए देखिए यह मध्धमग्राम के आगे बादूर बजार पड़ता है यह वही मार्केट है बादूर बजार यह तीन बज़े से मार्केट लग जाता है इस समय आठ बज गया है इस समय आठ बज गया है तो इस समय बजार मिल्कुल चाराने भरका रहे जाता है इस समय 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 चार आपको किसी दिन जल्दी आके दिखाएंगे यह थोड़ा बहुत रहे गया है जो है वही आपको दिखाया कुछ सब्जी लेना था हमें भी कुछ सब्जी लेना था कि इस बोल भे हैं दोस्तों यह सब सब्जी लेके आए हैं थोड़ावत यही परवल भिंडी टमाटर बंधा मूली अद्रक धनिया कक्रोल यही सब सब्जी लेके आए हैं दोस्तों और अभी बरतन अरतन पड़ा हुआ है घर का काम काज पड़ा है खाना पीना बनाना उसके बाद हमको मार्केट बंगे पानी से दोके साब के पानी से धोके रग दिया है यह एंद्रक अद्रक सब लाए थे और उनकर आए धुर्व के लिए लेका आय क्लिशक है तो को करते हैं जो एलकाशा फटा है जैसे गोली से उतरता है यह विल्कुल फ्रेश है क्यूęt मंघुम्डीन है तो यह थोड़ा साम खर्वोस को भी दे लेंगे और हम लोग भी खा सकते हैं सब में नहीं है यसी तरीके से हैं और चलिए आज पूरी सब्जी पना कि अगर कि अगर कि इसमें ज्यादा तेल लगता नहीं है अलुक टमाटर की सब्जी में कि अधाख से डाल गए अधाग से दाल है यह यह गन मसाला बनाया था वही डाल दिया क्योंकि प्यान ने सुन तो पड़ता लेंगे तो गन मसाला टाल दो तो तोड़ा सा ग्रेवी लाड़ा हो जाता है कि अधनिया डाल दें अच्छा लगेगा खाने में चलिए दोस्तों आई आप लोगी नास्ता अस्ता फानी कर लिजिए यह दो चम्मस तेल में अलुक टमाटर की धनिया की सब्जी बन जाती है अल्दी नहीं पड़ती है सब्जी में चलिए आईए अप लोग भी अचलिए देखिए दोस्तों जो केनिंग स्कीर्ट से लेके आये थे यह दर्दस रुपय का लेके आये थे हमारे इधर यह 20-20 रुपय का है ट्रेन में भी हम लोकल ट्रेन में भी जाते हैं वहां पे भी 20 खर्गोस को जाड़ते है यह देखिए चिम्टी हम 10-10 रुपय का लेके आये थे दोसेट 20 रुपय में यह देखिए यह जो रबर ब्रेंड है बालो वाला यह हम 1 पीस मिलता है यह एक पीस दस रूपया का मिलता है इसमें कम से कम बहुत सारा दस रूप दस बारा होगा अमने गिना नहीं है यह हमको 20 रूपय प्रैकेट पूरा मिल गया था यह सब काम की चीजे हैं ले आए और यह 10 रूपया का यह अगर बत्ती स्टेंड एक ठो लिया यह भी 10 रूपया का मिला यह 20-25 रूपय का मिलता प्रतन के दुबवन में यह देखिए यह हमको बहुत अच्छा चीज मिला हमाँ पास स्टील का वैसे है लेकिन यह किसी को देनेने के लिए भी सही है कुछ लोग होते हैं न मांगने के आदा जिन्दी की बीच जाती है मांगे मांगे तो इस तरीके से पकड़ लिया यह यह बहुत बढ़िया बढ़िया डिजाइन है धेखिए अच्छी डिजाइन बने हैं अच्छी अच्छी डिजाइन बने हमने का लाओ लेले सटता safer में हमको मिल गया था और ये हमको चूरिया मिल गया थी इससमें festival आրा है सब बदल बदल के सब पहनेंगे कपरों के साथ। तो 30 दीस रूपय का मिल गया था nårडबि रूपय का हमको यह नेल प्रेंट विल गया था 10 रूपया का हमने का cलो ठाहिक है dस रूपया में ओट के आ लोगे यह देखिए ये चूडिया पतली-पतली 6 पीस है, सुन्दर है, हमने देखा अच्छा कटिंग का काम भी है, ये हमको मिल गया था, 50 रुपया में, ये ये वाला आपको चाबी को कुछ चाँचा टांगने के लिए, और यहां कुछ काड़ाड रखने के लिए, ये हमको 60 रुपया में मिल ग तो वो 200 रुपय के थे, अगर ये होगा, तो ये कम से कम 300 रुपय के नीचे नहीं देगा, ये बहुत अच्छा भारी ताला है, और ये हमको 100 रुपय का मिल गया था, 100 रुपय ये, 100 रुपय ये, और ये दो कटोड़े हैं, ये कोई समानमान रखने के लिए, फूलूल रख दोगी लोग आ गए है, बहुत देर तक बैठे थे, तो उन्हों के बिस्किट दे लिया, खा के पानी पी के चला गया, अभी फिर आएगा, लोगो डोड़ी लोग खाना देना जरूरी है, सब दावा, खाना पीना सब देते हैं, अभी उनका स्प्रेज खत्म हो गया है, तो दो बजे के पहले डॉक्टर साब चले आगे है, कुटोगी वाले, तो हम जाके ले के आए, बड़ा-बड़ा-मोटा-मोटा रोटी बना देते हैं, दोस्तों, पेट भर जाए हुनका, कुटोगी के पैर में इतना तकलीव है, जिसका कोई जबाब नहीं, किसी ने भेंगकर इटा मारा है, तो वो चली नहीं पारा, उसका दवा लगा दिया है लगके ने, सरसों के तेल में हल्दी लगा दिया है उसका पट्टी बांग दिया बैठा हुआ है चुपचाप कहीं जा नहीं रहा है जबकि वह सबसे आदा चंचल है तो यह अभी गईया को दे देते हैं खाना तो छिलका वेगरा है तो वह सामने गईया है अब जो को रोटी ओटी दे दे रोटी देके यहीं समात कर देंगे यह तो एक जो डॉगी है ना वो जो है सब को जो है मार रहा है तो सफेद वाला एक डॉगी है तो भाग गी अभी अरिव कि सब डॉगी को अधुन मार रहा एक कि तो अभी यह स्कोई खाना दे खना खारा रहा है यह यह सब को मार रहा है कहां कहां नहीं मालूम है कालू आगा कालू को देधेते हैं कि यह पैलो हम आइट कि हिए हम एक चीज दिखाना चाहते हैं हमने महेंडी कि पत्टि का डाल वालू में लगा दिया यह देखिए छोटे-छोटे पतते आ गए उधर भी लगाया उधर भी लगाया, देखे सब पत्ते आ गाये, बालू में लगाने से हमने एक चीज देखा है, अच्छे से ग्रोव हो जाता है, ये हम लोग के इधर जो है, ऐसे ही घास घूस में ही लगे रहते हैं, और देखे हैं, ये पत्ते, ये देखे हैं, हमने लाके अकेले कैमरे, ये यहाइ इसकी हम ड टोड़के लाए ते सफेद रंका फूब लाए इसकी हम डाल टोड़के लाए और इसमें भाद इनले मरनी तो सुंधर हो गया इसको जो है अब घमला में फिर मिलेंगे आप लोग खुब खुश रहें नमस्ते सबको